नमस्कार, मैं हूँ मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल प्राइम टीवी और हमारी आज के इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है जिसका नाम है नगर संग्राम। तो यूपी में निकाय चुनाव का आगाज हो गया है। प्रथम चरण के चुनाव के लिए सभी प्रत्याशियों ने अपना नामांकन भी कर लिया है। सभी प्रत्याशी अपने अपने क्षेत्र से ताल ठोक कर जनता से अपने लिए समर्थन जुटाने का प्रयास कर रहे हैं। इसी कड़ी में प्राइम टीवी की टीम अपने खास प्रोग्राम यानी कि नगर संग्राम की कवरेज के लिए चिनहट प्रथम वार्ड 35 में पहुँची, जहाँ वार्ड की जनता से पिछले पांच सालों में हुए विकास कार्यों का जायजा भी हमारी टीम ने लिया।
नमस्कार, मैं हूं विवेक शाही और आपका स्वागत है प्राइम टीवी के खास कार्यक्रम नगर संग्राम में। नगर संग्राम में हम राजधानी लखनऊ के हर एक वार्ड में जाते हैं और पिछले पाँच साल में उस वार्ड में वहां के सभासद या पार्षद ने क्या-क्या विकास कार्य किया है इसकी समीक्षा करते हैं, जनता से पूछते हैं, वार्ड के लोगों से पूछते हैं कि क्या समस्याएं उनकी हैं और वहां के सभासद या पार्षद उनके लिए क्या-क्या काम कर चुके हैं। इस समय हम चिनहट प्रथम में वार्ड नंबर 35 में हैं। आप देख सकते हैं कितनी गंदगी यहाँ पे दिख रही है। स्वच्छ भारत अभियान चलाया गया था प्रधानमंत्री के द्वारा 2014 के बाद से लगातार स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है। ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ का चिनहट जो है इलाका है और आवारा पशु भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पे विचरते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पे कुछ लोग हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे कि अ, कूड़े उठाने की क्या व्यवस्था इस वार्ड में है, यहाँ के पार्षद ने पाँच सालों में क्या विकास किया है। खैर क्या विकास किया है आप विजुअल के माध्यम से देख सकते हैं, लेकिन हम जनता से भी जानना चाहेंगे कि इनके पार्षद कितना सुनते हैं, इनकी इनकी समस्याओं का कितना निदान करते हैं। सबसे पहले अपना नाम बताइए।
अनीस।
अनीस भाई, ये बताइए कि आप इस वार्ड के निवासी हैं, क्या कुछ समस्याएं इस वार्ड में व्याप्त हैं, क्या पार्षद आपकी समस्याओं को सुनते हैं?
जी, ये गंदगी नहीं हट रही है। बाकी यहाँ के जितने हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, इन्हीं गंदगी की वजह से सभी लोग बीमार पड़ते हैं और यहाँ बहुत गंदगी होती है। सुबह शाम जब देखिए जब कूड़ा कम ही नहीं होता यहाँ पे। बाज़ार के दिन तो यहाँ जैसे रोडों पे कूड़ा आ जाता है, रोडों पे सड़क पूरा बंद हो जाता है। यहाँ पे हम लोग गंदगी की वजह से बहुत परेशान हो चुके हैं, बहुत दिक्कत है गंदगी की वजह से।
ये बताइए, जब आप अपनी समस्या को यहाँ के स्थानीय पार्षद के पास लेके जाते हैं तो क्या उनका रुख रहता है इस पे?
यहाँ पे हम लोगों ने बहुत कोशिश की कि ये कूड़ा यहाँ से हट जाए। वो हम लोगों ने भी और जो ये बाज़ार लगाए हैं सामान, ये लोग भी बहुत कोशिश किए, लेकिन ये कूड़ा हटने का नाम ही नहीं ले रही है। यहाँ के कुछ ऐसे हैं कि यहाँ से कूड़ा हटाते नहीं।
अच्छा, कूड़े उठाने के लिए नगर निगम की टीम जो है बाकायदा आती है, कूड़े उठाती है, ले जाती है, गाड़ियाँ आती है, तो क्या यहाँ पे लोग आते हैं नगर निगम के जो कूड़े ले जाते हैं यहाँ से?
यहाँ पे कूड़ा इकट्ठा होता है सारे गाँव का मिला के, फिर यहाँ पे जेसीबी आती है और डंपर आता है, वही कूड़ा उठा के ले जाती है। आज सुबह आई थी।
आज सुबह आई थी, रोज ही आती है?
रोज़ नहीं, हफ्ते में दो बार तीन बार ऐसे आती है। ज़्यादा कूड़ा होता है तब आती है।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि यहाँ के लोग बता रहे हैं कि हफ्ते में दो बार कूड़ा उठाने की गाड़ी आती है। आज सुबह ही यहाँ से गाड़ी कूड़ा उठा के गई है। उसके बाद भी आप हाल इस विजुअल में, तस्वीर में देख सकते हैं। हम कुछ और लोगों से भी बातचीत करेंगे। सबसे पहले अपना नाम बता दीजिए।
रईस।
रईस भाई, ये बताइए कि कितनी समस्याएं इस वार्ड में व्याप्त हैं? जैसे आपके पड़ोसी कह चुके हैं कि कूड़े की समस्या है, यहाँ पे लोग परेशान हैं गंदगी से।
हाँ भैया जी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। इससे बच्चे आए दिन हमारे बीमार रहते हैं। ये कूड़ा से बहुत दिक परेशानी होती है। बगल में मंदिर है, पूजा पाठ करने जाओ तो ये मक्खी जो है बहुत घेर लेते हैं। अंदर देखो मंदिर कितनी मक्खियाँ लग रही हैं। ये कूड़े की वजह से बहुत दिक्कत हो रही है। आए दिन बच्चे भी बीमार हो रहे हैं। भैया क्या किया जाए? कुछ कोई बताते हैं, कोई सुनता ही नहीं।
कौन नहीं सुनता है आपकी?
पार्षद से भी बताते हैं, उन्होंने कोई सुनवाई नहीं है। विधायक से बताते हैं, वो कोई सुनवाई नहीं करता। खाली सुन लेते हैं, सुन के चले जाते हैं और कोई कुछ समस्या ही नहीं करता। इसके लिए आप कोई रिस्क नहीं उठाता ही नहीं। ये कूड़ा आज जैसे मान लिया, हम घर बना लिया इसको, और जब किसी से बताओ तो कोई सुनता ही नहीं। आए दिन बच्चे लोग, हम लोग खुद परेशान होते हैं। पिछली बार बीमारी में चला डेंगू वाला, अरे भैया लड़के बच्चे हम लोग सब अस्पताल में।
मतलब उस समय जब डेंगू चला था तब फॉगिंग के लिए मशीनें आती थी क्या?
कोई मशीन नहीं आती है, कुछ नहीं आता था, खाली आते वहाँ उठाते। और ये बहुत मरे कुत्ते भी यहाँ डाल देते हैं जमादार लाके। उनसे बोलो तो कहते हैं इनसे जाके उनसे बोलिए सब कूड़ा, बहुत समस्या इस कूड़ा से हो रही है।
हम और भी लोगों से जानना चाहेंगे कि क्या उनकी समस्या है, उनसे पूछेंगे। सबसे पहले अपना नाम बताइए।
मिथुन नाम है।
ये बताइए कि क्या कुछ समस्याएं इस वार्ड में है? लोग बता रहे हैं कि काफ़ी गंदगी का अंबार लगा रहता है, काफ़ी गंदगी है। आपके हिसाब से और क्या-क्या समस्याएं इस वार्ड की है?
इस वार्ड के तो <clears throat> अभी तक तो कोई इतना समस्या नहीं, समस्या पहले बहुत बड़ी थी। यहाँ रोड, नाली, बाथरूम लेडीज़ों को करने में बड़ा दिक्कत होता था, मगर सिर्फ अब यहाँ दिक्कत कोई नहीं, सिर्फ यही एक दिक्कत रह गया जो कूड़ा ये है, बस और कोई दिक्कत नहीं।
बस कूड़े की दिक्कत है यहाँ पे।
और दिक्कत जो था पार्षद जी ने हमारा ख़त्म कर दिया है, जो अरुण राय पार्षद जी यहाँ के हैं।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमारे पीछे और भी जनता है, तमाम तरह की चीज़ें हैं। हम कुछ लोगों से बातचीत करेंगे और उनसे भी पूछेंगे। कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं। दीदी ये बताइए क्या नाम है आपका?
चांदनी नाम है।
ये बताइए कि कूड़े की समस्या यहाँ बहुत ज़्यादा देखी जा सकती है और क्या-क्या समस्या इस वार्ड में है, किन समस्याओं से आप लोग जूझ रहे हैं?
बस ये कूड़ा है बस और सब अच्छा हो गया।
नालियाँ वालियाँ सब ठीक है?
हाँ सब ठीक है और सब ठीक है सिर्फ ये कूड़ा से गंदगी कुत्ता डालते हैं मरा मरा बस यही कूड़ा वाले डालते हैं और कौन डालता है।
कौन डालता है? तो ये बताइए नगर निगम की टीम आती है क्या कूड़ा उठाने रोज?
आती तो है।
आती है?
हाँ उठाती आती है उठा लेती ज़्यादा हो जाता है कम होता नहीं है ज़्यादा होता आता है।
आज आई थी? तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि स्थानीय जनता जो है एक ही बात दोहरा रही है कि गंदगी का अंबार यहाँ पे लगता रहता है और उन गंदगियों से तमाम प्रकार की बीमारियाँ फैलती हैं, जिससे वो लोग परेशान होते हैं, बच्चे बीमार पड़ते हैं। स्वच्छ भारत अभियान चलाया जा रहा है इस देश में। लखनऊ, ये राजधानी लखनऊ uttar pradesh की स्मार्ट सिटी बनाने के लिए कार्य किया जा रहा है। लेकिन आप देख सकते हैं कि अलग-अलग वार्डों की क्या स्थितियां हैं। ये वार्ड है, कितनी गंदगी की समस्याएं हैं, ये बच्चे हैं, आप देख सकते हैं तस्वीरों में कितनी मक्खियां यहाँ भिनभिना रही हैं। बच्चे अक्सर जो है इन सब चीज़ों से ग्रसित होते हैं और बीमार पड़ जाते हैं। क्या नाम है भाई आपका?
हुसैन अली।
ये बताइए क्या समस्या इस वार्ड की है?
समस्या यही है कि कूड़ेदान और सारा कुछ साफ़ सफ़ाई होना चाहिए।
और हम लोगों से बातचीत करेंगे, आएंगे हमारे साथ एक चाचा हैं। चाचा ये बताइए, आप काफ़ी सालों से यहाँ हैं, काफ़ी कुछ आपने देखा होगा, बनते बिगड़ते देखा होगा, क्या तस्वीर बदली है इतने सालों में?
दे दे। ये तस्वीर का ये जौन बने है ना, यहाँ से वहाँ मुंशी पुलिया तक, ये कुछ नहीं हमारे ख्याल में रहे। ये यहाँ
वार्ड की समस्या बताइए, क्या कुछ समस्या इस वार्ड की आप लोग की समस्याओं से?
ये और हमारी समस्या से यहाँ कूड़ा न पड़े, ठीक है। हाँ, हमारा खाली बदबू देती, हमारे सांस फूलने लगी, हमारी बीमारी आ गई, हमको कौन पैसा देगा? हाँ,
आप अपने सभासद से जब अपनी शिकायत करते हैं तो क्या कहते हैं वो?
कहा कहते हैं कूड़ा हटवा देंगे, बहवा देंगे, और रोज उठाता है, रोज इतनी कुरे जाती है, जितने बाहर ले जाते हैं उतने कुरे जाती है। क्या करें?
अच्छा, मोहल्ले के अंदर तक साफ सफाई होती है कि नहीं?
नहीं, सब यहीं ला डालते हैं,
सब यहीं आके कूड़ा डंप करते हैं।
सबको डालते हैं, सब यहीं ठक्की होती है। अरे बीमारी हमारे लोगों पड़ गई, दस दस दिन भर्ती रहे तो वो को पैसा देगा? बीमारी हमारी बीमारी हो जाती है, को पैसा देगा? अब इसको वही बीमार है, अब नाक बंद जोते बसाते हैं, इनमें टट्टी डालती है, नाक बांधते, खाना खाते पलटी हो जाती, पलटी कर ओंकते ओंकते करते बीमारी पकड़ लेती है। हमारे तीन चार चक्कर भर्ती हो चुके हैं, को पैसा देगा आपको? हाँ?
आप कुछ कह रही थी, आप कुछ बता रही थी, क्या समस्याएं हैं?
समस्याएं यही कूड़े का समस्या है भैया, बाकी समस्या सब ठीक है। यहाँ के पार्षद ने हमारे लोगों के लिए बहुत कुछ किया है, बस ये कूड़ा हटवा दीजिए भैया।
यानी कूड़े की समस्या है, गंदगी की समस्या है।
इससे बहुत परेशानी है। हाँ, ये बच्चे हैं हमारे यहाँ के, इतने मक्खी है, तुम आओ तुम्हें ट्रक भर के मक्खी यहाँ से देंगे।
तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जनता जो है लगातार ये कह रही है कि यहाँ पे कूड़ा लगातार डंप किया जाता है। अब हम मोहल्ले के अंदर जाएंगे, वहाँ भी लोगों से बातचीत करेंगे। देख सकते हैं हम न-, नालियों का हाल आपको दिखा सकते हैं। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि नालियों का हाल दिखाया जाए। ये इस वार्ड की नालियाँ हैं, चिनहट प्रथम वार्ड नंबर 35 है, ये नालियों का हाल है। और आगे जाएंगे हम और भी लोगों से बातचीत करेंगे, उनसे समस्या उनकी पूछेंगे, क्या कुछ समस्या उनकी है। ह-, हमारे साथ एक महिला है, उनसे बातचीत करेंगे, कुछ समस्याएं अपनी बता रही हैं। क्या नाम है पहले आपका बताइए?
मेरा नाम नूरजहाँ है।
ये बताइए इस वार्ड में और क्या परेशानी व्याप्त है?
अरे बहुत गंदगी है भैया, बीमार पड़े हैं लड़के बच्चे सब। देखो कीड़े बिज जा रहे हैं नाली में। अरे नाली बनवाई नहीं सरकार तो उसको ढाल होना चाहिए नाली में। इतना कीड़े बिज रहा है हमारी तरफ देखो जाके, सब बीमारी हो रही है।
ये बताइए, यहाँ लोग कह रहे हैं कि पार्षद ने बहुत अच्छा काम किया है, बस कूड़े की व्यवस्था सही नहीं है। कितना बढ़िया काम किया है पार्षद?
अरे पता नहीं भैया कहाँ, हमें कुछ आराम नहीं है तो हम क्या बता दें।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ की जनता जो है लगातार अपनी बात रख रही है, सबके सामने अपनी बात रख रही है और आरोप लगा रही है कि वहाँ के स्थानीय पार्षद जो है उनकी बातों को नहीं सुनते हैं। लगातार कूड़े गंदगी, कूड़े डंप होते रहते हैं, उससे बीमारियाँ फैलती हैं, यहाँ के बच्चे बीमार हो रहे हैं। हम और कुछ लोगों से बातचीत करने का प्रयास करेंगे और उनसे जानेंगे क्या कुछ समस्याएं हैं। भाई पहले अपना नाम बताइए।
रिंकू।
ये बताइए, सब लोग ये कह रहे हैं कि यहाँ काफ़ी गंदगियाँ हैं जिससे तमाम प्रकार की बीमारियाँ फैलती हैं, बच्चे बीमार होते हैं, कितनी सच्चाई है सबकी बातों में?
सर बिल्कुल सच्चाई है, वहाँ का माछी बिल्कुल यहाँ आ जाते हैं, गंदगी करते हैं, कीड़ा है तो नखिल देख लो और सारे पन्नी हवा चलते सब यहीं बटोर के आ जाते हैं। ये कूड़ा बहुत ज़्यादा बच्चे को नुकसान करती, काफ़ी बीमार हो जाते हैं। हम लोग बीमार हो जाते हैं तो बच्चों को छोड़ो।
स्वच्छ भारत अभियान के तहत जो है नगर निगम हर घर के पास से कूड़ा हटाता है, गलियों में जाके कूड़ा जो है ले जाता है, ऐसी कोई व्यवस्था यहाँ पे है?
सर व्यवस्था है मगर थोड़ा देर से आते हैं, यहाँ सफाई वफाई उतनी जल्दी नहीं होती। बस मेन चीज़ कूड़ा सर यहाँ बहुत गंदगी कर रहा है।
अच्छा, सूखे कचड़े और गीले कचड़े के लिए क्या अलग व्यवस्था बनाई गई है क्या?
सर यहाँ कुछ नहीं, सिर्फ कूड़ा पड़ता है बस, बाकी पड़े रहे पन्नी उड़े, कीड़े उड़े, मच्छी उड़े, सब सब्जी वब्जी सब यहीं पड़ा होता है। पूरा बाजार का मार्केट यहीं कूड़ा पड़ता है खाली बस।
पार्षद के पास जब अपनी समस्या लेकर आप गए तो क्या कुछ कहना था उनका?
सर बहुत लोग से कहें, काफ़ी लोग से नहीं सुन रहे, इसका क्या किया जाए सर? जब नहीं सुन रहे सर जी क्या किया जाए, बस हम लोग उसी में जी रहे हैं।
तो आप देख सकते हैं कि यहाँ की स्थानीय जनता जो है वो गंदगी से परेशान है। इस वार्ड में गंदगी का अंबार लगा हुआ है और सब लोग अपनी बारी बारी से अपनी समस्याओं को पटल पे रख भी रहे हैं। हम और भी अंदर जाएंगे और कितनी समस्याएं हैं उस पर ही बातचीत करेंगे। इस गली के अंदर हम आ चुके हैं और देख सकते हैं गली के अंदर आने पर भी यहाँ पे एक घर है और इस घर के आसपास कितनी मक्खियाँ भिनभिना रही हैं। गंदगी जो है यहाँ पे आप साफ तौर पर देखी जा सकती है। हम यहाँ भी कुछ लोगों से बातचीत करेंगे कि क्या व्यवस्था जो है यहाँ पे है, वो किस तरीके से इतनी गंदगी में, इतनी मक्खियों के बीच में वो रह रही है। हम कुछ लोगों के पास जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि किस तरीके से वो लोग अपना जीवन अपन यहाँ पे कर रहे हैं। राजधानी लखनऊ का चिनहट प्रथम वार्ड नंबर पैंतीस है ये। कुछ लोगों से बातचीत करने का प्रयास करेंगे कि इतनी गंदगी में वो किस प्रकार से अपने परिवार के साथ हैं। लगातार यहाँ पे डेंगू की समस्या लोग बता रहे हैं बनी रहती थी, कई जो है वायरल समस्या यहाँ पे बनी रहती थी। हमारे साथ कुछ लोग हैं, हम उनसे बातचीत करने का प्रयास करेंगे और जानेंगे क्या कुछ समस्या है। अम्मा ये बताइए, इतनी गंदगी है यहाँ पे, कैसे रहते हैं आप लोग यहाँ?
क्या करे बच्चा, ऐसा तोड़े तालाब घोड़ा पड़े गंदगी रह रहे, का करी मजबूरी, बीमार सब लोग पड़े रहते, कोई नहीं देखने वाले आते।
कूड़ा वूड़ा कोई उठाता नहीं है क्या?
आता है भैया, कूड़ा सड़क के उठा ले जाता है बस। हाँ, का।
और हम कुछ लोगों से बातचीत करेंगे, उनसे पूछेंगे कि किस तरीके से वो यहाँ पे रह रहे हैं। अम्मा ये बताइए, इतनी गंदगी में कैसे रह रही हैं?
का कर दे बच्चा मजबूरी है रहे पर रहे है। रही ना तो कहाँ चले जाई।
आप लोग अपनी शिकायत पार्षद या सभासद से जरूर किए होंगे, क्या कुछ कहा उन्होंने इन गंदगी पे?
गंदगी का कूड़ा उठवाए देत है जौन तो पर करवत है भैया और का है।
ये बताइए, उज्ज्वला योजना की तरह सिलेंडर मिला था क्या आपको?
नहीं हमको नहीं मिला।
आपको सिलेंडर नहीं मिला?
नहीं नहीं मिला भैया।
सरकार तो बांट रही थी सबको कि कोई चूल्हे पे खाना नहीं पकाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ औरतों ने भी बड़ा मुखर होके जो है अपनी बातों को रखा है और गंदगी पे लगातार, कूड़े पे लगातार वो बोल रही हैं। नगर संग्राम में हमारे साथ बने रहिए। कैमरा पर्सन विजय के साथ मैं विवेक शाही, प्राइम टीवी, लखनऊ।